परिधि दरवाजे पर खड़ी थी कि तभी वो देखती है नैना सोफे पर बैठी है और उसके नौकर चाकर लगे हैं उसे नई नई चप्पलें ट्राई करवाने को।
मालकिन ये वाली लीजिए, इससे आपके पाँव को आराम मिलेगा।
छी, इसका डिजाइन कितना बोरिंग है।
मैडम ये वाली लीजिए, ये मखमल का एहसास देगी।
हाँ, ये गजब लग रही है देखने में, मेरी पर्सनालिटी को भी सूट करेगी ना पापा?
हाँ क्यों नहीं। अरे नरेश, तुम कब आए? और ये साथ में कौन है? बड़ी ही प्यारी लग रही है। बाबूजी, ये मेरी बिटिया है, बहुत ही होनहार है। तनिक इसको भी थोड़ा काम का मौका दे दो, घर की हालत तंग है, पैसे की जरूरत है। हाँ हाँ क्यों नहीं, क्या काम आता है तुमको?
मालिक, सब कुछ जो आप कहेंगे, बस आप हुक्म करना और हम झट से कर देंगे।
<laughs> ठीक है, नरेश बहुत समझदार लगती है तुम्हारी लड़की तो, पर दिखने में तो तुम जैसी नहीं है, ये तो बड़ी ही सुंदर है।
ये सुनकर नैना परिधि की ओर देखती है। उसके माथे पर टपक रहा पसीना उसकी त्वचा पर जोर चमक मार रहा था। ना कोई मेकअप, ना कोई सनस्क्रीन, तब भी गजब सुंदर लग रही थी। सुंदर my foot. हाँ, नौकर की बेटी नौकर ही रहेगी पापा, और नौकर लोग सुंदर और समझदार कभी नहीं हो सकते। एक्चुअली मेरे पास तुम्हारे लिए काम है, चलो मेरे साथ।
ठीक है ठीक है, तुम खुद ही हैंडल कर लेना। लो नरेश, तुम्हारी बेटी तो हो गई सेटल, बस अब तुम्हारी पत्नी और बची है, उसे भी कोई काम देना हो तो बताना। <laughs> नहीं नहीं मालिक, बस बहुत है।
नैना परिधि को लेकर कार के पास जाती है और कार में बैठने लगती है। परिधि भी बैठने वाली होती है कि तभी नैना दरवाजे पर हाथ लगा लेती है। अरे तो तुम मर्सिडीज में बैठोगी? औकात भी है क्या तुम्हारी? इसमें बैठना तो दूर, इसके एसी की हवा खाने की भी औकात नहीं है तुम्हारी। तो मालकिन, मैं कैसे आऊं मंदिर तक? गाड़ी के पीछे दौड़ते हुए आना, ओके? <laughs> नैना दरवाजा बंद करती है और सुमित कार लेकर जाने लगता है। परिधि कार के पीछे नंगे पांव भाग रही थी, पर नैना नहीं रोकती। परिधि पसीने से तरबतर हो गई और नैना ये देखकर खुश हो रही थी। अब देखूं तो कैसी रहेगी ये ब्यूटी ब्यूटीफुल। जब चलेगा ना इस चालीस डिग्री की धूप में तो अपने आप गलने लगेगी। मुझे क्या, मुझे तो आराम से जाना है और ऐसे ही आ जाना है। परिधि दौड़ते हुए थक जाती है पर रुकती नहीं है। अगर रुकी तो काम से निकाल दी जाऊंगी। नहीं नहीं। और मंदिर आता है। नैना के साथ साथ परिधि भी शॉर्टकट लेकर पहुंच जाती है। मैं मैं आ गई मालकिन, पा, पानी पानी। पूजा के बाद पानी पीना। अब चलो। परिधि लाल कारपेट पर जैसे ही पांव रखती है, नैना अपने सैंडल की परिधि के पांव पर जोर से मारती है। तेरी ये मजाल, तू इस पर पांव रखेगी? तुम कचरा पट्टी की जगह वो वाली है, सीमेंट का रास्ता, ये मखमली कालीन सिर्फ मेरे लिए है। क्यों सुमित? सुमित परिधि की ओर देखता है और चुप हो जाता है। परिधि भी ऊ आ कुछ किए बिना जो नैना कहती है सब करती है। तभी नैना देखती है कि सारे लोग पलट पलट कर पीछे खड़े परिधि के रूप को ही देख रहे थे और सारी अम्माएं परिधि के सर पर हाथ फेर कर उसे आशीर्वाद दे रही थी। ये देख नैना का तो पारा ही हाई हो गया था। फिर बारी आई पूजा के बाद लौटने की, मगर ये क्या अनर्थ तो तब हुआ जब नैना की चप्पलें ही गायब हो गई थी। ये देख उसका गुस्सा आसमान छू जाता है। नैना परिधि का कान खींचकर उसे कार की डिग्गी में पटकती है और सीधे घर ले आती है। मालकिन खोलो खोलो, आखिर मैंने क्या किया है मालकिन? खोलो ना, मेरी गलती क्या है? <laughs> घर के सब लोग इकट्ठा हो जाते हैं और नैना उसे डिग्गी से बाहर निकालती है। अरे क्यों कोहराम मचा रखा है, बता तो। मॉम, इसने मेरी ब्रांड न्यू चप्पल चुराई है, मुझे तो इसकी नीयत पहले ही समझ जानी चाहिए थी। नहीं नहीं मेम साहब, मैंने कोई चोरी नहीं की, मैं भला आपकी चप्पल क्यों चुराऊंगी? क्योंकि तेरे पास तो चप्पल है नहीं, भिखारन। तो आ गया होगा महंगी चप्पल देखकर दिल।
छोटी मेम साहब, ये आप क्या बोल रही हैं? हम लोग गरीब जरूर हैं, पर चोर या भिखारी नहीं। मैं मेरी बेटी को जानता हूँ, वो ऐसा कभी नहीं कर सकती।
तुम चुप रहो, एक तो चोरी, ऊपर से बहसबाजी।
नहीं मालकिन, अगर ये इल्जाम दूर करने के लिए मुझे चप्पल के पैसे देने पड़े तो मैं दे दूंगा। मेरे पास मेरी तनख्वाह भी है, कल ही दिया था मालकिन ने।
और नरेश जेब से पसीने से चिपक रहे कुछ नोट निकालता है। <laughs> तुम दोगे? तेरी गंदगी तेरे पास ही रख। पता भी है वो कितने की थी? पूरे बारह हजार की, यानी तुम्हारे दो साल की इनकम। मॉम, अब दो साल तक इस बूढ़े को फूटी कौड़ी मत देना, और जब तक इन बाप बेटी से मैं पूरी वसूली ना कर लूं, इनको काम छोड़ने भी मत देना। ये सुनकर नरेश और परिधि के सीने पर पत्थर सा गिर जाता है और दोनों उदास होकर घर लौटते हैं। नैना भी चिड़ी हुई अपने कमरे में जाती है। बड़ी आई सुंदरता बिखेरने वाली। <laughs> नैना अपना पर्स निकालती है और उसके अंदर से वही चप्पल निकालकर पहन लेती है। चप्पलें नैना ने ही चुराई थी ताकि परिधि को और अधिक टॉर्चर कर सके। <laughs> दोनों बाप बेटी घर आते हैं और देखते हैं कि मधु अपने बेटे मोहित को डंडे से मार रही थी और वो रोने लग रहा था।
माँ, माँ, मत मारो ना माँ।
परिधि को देखकर मोहित उसके पीछे जाकर छिप जाता है। अरे आखिर हुआ क्या है, क्यों मार रही हो बेचारे को? सत्यानाश जाए इसका। मैं इसकी माँ जो एक एक उपला बेचकर पैसा जोड़कर इसको किताबों के लिए देती हूँ, आज देखा ये उन पैसों से क्या फालतू उठाकर लाया है।
<laughs> चुप करो तुम माँ। जी जी, मैं कुछ फालतू नहीं लाया। माँ के पाँव में लगी थी तो लगाने को क्रीम और पट्टी लाया हूँ, और बाबा के ग्लूकोज का डिब्बा। गर्मियों में जब भी कमजोरी आएगी बाबा को पिला देना।
देख कैसे बता रहा है।
मोहित बेटा, पिचानवे रुपए का डिब्बा, साठ रुपए की क्रीम, इतने पैसे क्यों लगाए? पता है ना तेरे बाबा की जेब बहुत छोटी है। हाँ जानता हूँ जेब छोटी है, मगर मेरी और जीजी की भावना तो छोटी नहीं है ना। हमें तो नजर आता है ना कि हमारे माँ बाबा एक पंखा लगाने के लिए कैसे अपनी नींद तोड़कर सुबह से ही मेहनत करने चले जाते हैं। और देखना जीजी, ये कभी उस पंखे में खुद नहीं सोएंगे, बस इसीलिए ताकि हमको हवा लग सके। <laughs> छोटा जरूर हूँ, बेटा जरूर हूँ, मगर फिर भी सब समझता हूँ। दवाई लगा लो माँ, दुख रहा होगा।
मधु अपने बेटे की भावना से पिघल जाती है।
और हाँ, ये मैंने बचाए हुए पैसों से लिया है। आप चीज खाने के लिए देते थे, मैं कभी चीज खाता नहीं था और सब पैसा बच जाता था।
अरे एक और चीज है मेरे पास।
मोहित जेब से चार मिनट वाली टॉफी निकालता है और सबको देता है। अरे ये क्या?
ये है जादू, सब इस टॉफी को खाओ और माँ जरा एक गिलास पानी सब ले लेना। अब टॉफी खाकर मुंह खोलकर अंदर हवा खींचो।
और सब ऐसे ही करते हैं, खूब हंसते हैं। अरे माँ, इतना ठंडा, ये तो लगा जैसे बर्फ का टुकड़ा ले लिया हो मुंह में।
है ना सस्ती एसी। <laughs> माँ बाबा जी जी, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तब सारी दिक्कतें खत्म हो जाएंगी।
तभी वहां नैना का ड्राइवर सुमित आ जाता है।
नहीं छोटे, तुझे बड़ा होने में समय है, तब तक काका काकी के पास मैं हूं ना। लो काका, ये थोड़े से पैसे हैं, उन जल्लादों के भरोसे तो हम गरीब जिंदा भी नहीं रहने चाहिए। बिना तनख्वाह कैसे रहोगे, मैं सब समझता हूँ, ये आपकी मदद करेंगे।
पर भाई ये आपके पास?
चुप कर, क्या तेरा मेरा मेरा इनके अलावा है ही कौन। और तू थोड़ा उस नकचड़ी मैम से दूर रहा कर, वो तुझे तंग करती है तो बुरा लगता है मुझे।
कोई बात नहीं भाई, काम है मेरा वहां, तो बचकर जाऊंगी भी कहाँ। रख लेने दो तंग, अगर उसे उसी में मजा आता है तो ये गरीब किसी को तो मजा दे रही है ना। हाँ। <laughs> और सभी खुशी से सो जाते हैं। तभी रात में परिधि उठकर सुमित के पास जाती है। भैया भैया उठो ना।
क्या हुआ छोटी?
आपको कितना पैसा मिलता है?
दिन का सौ रुपया।
क्या दिन का सौ रुपया? यानी महीने का हजार, यानी कि हमारे छह महीने की कमाई एक महीने में।
अरे छोटी, तो मैं ड्राइवर भी तो हूँ।
क्या करना होता है उसके लिए?
कार चलानी आनी चाहिए पगली। चल सो जा अभी, क्यों रात में तंग कर रही है?
परिधि ये सुनकर बड़ी खुश होती है। हमको भी चलाना है कार, हमको भी बनना है ड्राइवर, तुम सिखाओगे हमको कार चलाना?
क्या?
सुमित के चौंकने से सब जाग जाते हैं और फिर सब मिलकर सुमित को परिधि को कार सिखाने की बात पर मना लेते हैं। चार्ली कहाँ गया अब? कितना कुछ मिस कर दिया उसने। इडियट का फोन भी नहीं लग रहा, ऊपर से ये एसी भी। उफ, ये कमरे में इतनी गर्मी क्यों है? नैना रात भर बेचैन होकर इधर उधर चक्कर लगा रही थी। वहीं उधर बिना पंखे और मच्छरों के बीच में भी मोहित और परिधि मधु के आंचल से लिपटकर सो रहे थे और मधु रात भर उनके पास बैठकर हाथ पंखे से हवा डाल रही थी। माएँ खासकर ऐसी ही होती हैं जिनके पास कुछ ना होकर भी बहुत ममता होती है। कितना सब त्याग करके चलती है अपनी औलाद की सुकून भरी नींद के लिए। और ये एक बार का काम नहीं, वो ये रूटीन पूरी उम्र फॉलो करती है। अगला दिन होता है। परिधि ने आज एक हवाई चप्पल ले ली थी। वो पहुंच जाती है नैना के घर। परिधि बड़बड़ाते हुए घर में घुस रही थी। नब्बे रुपए की चप्पल आई, दो रुपए का माँ की साड़ी का फॉल आया, तीन रुपए का छोटे का पेन आया, नब्बे तीन और दो हुए। और परिधि हिसाब लगाते हुए दरवाजे पर खड़े चार्ली से जा टकराती है। अब देखिए क्या होगा परिधि का खुद के परिवार को मजबूत करने का दाव, और क्या नैना ऐसे ही उसके लिए मुश्किल खड़ी करेगी। जानने के लिए देखते रहिए गरीब की गर्मी वर्सेस अमीर की गर्मी के सभी भाग केवल kaka tv पर। Please do like, share and subscribe and thanks for watching.